Hello everyone, welcome to Sharda Sadan group of education channel पे। आज का जो हमारे पास वीडियो है, जो कल हमने देखा था Differential Equation है, उसी को हम आगे बढ़ाते हुए इन क्वेश्चनों को हम यहाँ पर करने वाले हैं। कल हमने इसका बेसिक देखा था, आज हम Differential Equation का जो पढ़ाया था उस पर हम कुछ क्वेश्चन है वो यहाँ पर करने वाले हैं। ठीक है, तो पहला जो हमारे पास जो क्वेश्चन था वो ऑर्डर और डिग्री पे था। फिर हमने देखा था कि हमारे पास आर्बिट्री कांस्टेंट है वो कितने हैं, किस प्रकार से हमारे पास आएंगे, तो जनरल सॉल्यूशन और पर्टिकुलर सॉल्यूशन है उन दोनों को हमने देखा था यहाँ पर। अब जो हमारे पास है बाय सेपरेटिंग, सेपरेटिंग मेथड से हम क्वेश्चन है वो कौन से क्वेश्चन है वो किस तरीके से होंगे उनको करने वाले हम यहाँ पर। तो पहला हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है d y upon d x equal to one minus cos x upon one plus cos x है, ये आ रहा है। तो सेपरेटिंग मेथड हमने बताया था, जैसे हमने एक बार फिर से इसको रिवाइज कर देते हैं। अगर हमारे पास सेपरेटिंग मेथड कोई फंक्शन दे रखा है d y upon d x और हमारे पास कोई फंक्शन दे रखा है एक तो एक्स में है और एक दे रखा है वाई में, तो जब सेपरेट करते हैं तो इसको कैसे लिखेंगे, जो एक्स वाला पार्ट है उसको एक्स वाले के साथ लिखेंगे और जो वाई वाला पार्ट है उसको वाई वाले पार्ट के साथ लिखेंगे। ध्यान देना, ये dy वाला पार्ट है वो यहाँ पर dy के साथ आ जाएगा एफ वाई वाला पार्ट, और dx वाला पार्ट है वो x के साथ आ जाएगा, यानी ये ऐसा बन जाएगा dy upon F Y कोई फंक्शन आ जाएगा और साथ में आ जाएगा एफ एक्स इंटू में dx। अब क्या करना है, दोनों को क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे। तो बोथ साइड हम क्या लेंगे, इंटीग्रेट लेंगे और दोनों को हम इंटीग्रेट करके सोल्व करके हमारे पास एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो हमारे पास आएगा, तो उसको हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो उसी तरीकों को यहाँ पर लेने वाले हैं। तो यहाँ पर देखेंगे जो फंक्शन दे रखा है वो दोनों है एक्स में है, वन माइनस कोस एक्स और नीचे दे रखा है वन प्लस कोस एक्स है, यहाँ पर ऐसा दे रखा है। तो यहाँ पर देखो d y upon d x है, तो हम इस तरीके से करेंगे, सेपरेटिंग बाय मेथड से हम यहाँ पर करने वाले हैं इसको। सेपरेबल मेथड है उसको हम यूज है वो यहाँ पर करेंगे। तो सेपरेटिंग करेंगे तो क्या करना है, dx को आगे ले जाना है, तो ये हो गया dy is equal to one minus cos x upon one plus cos x, ये आ गया। साथ में क्या करेंगे dx, अब dx वाला पार्ट x के साथ आ रहा है और dy वाला पार्ट यहाँ पर और कुछ है नहीं, तो वो ऐसा एज it is रहना है। तो अब क्या करेंगे, बोथ साइड क्या करेंगे, इंटीग्रेशन ले लेंगे, बोथ साइड इंटीग्रेट करेंगे तो हमारे पास बनेगा dy equal to one minus cos x upon one plus cos x d x, ये हमारे पास आ जाएगा। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर कितना है, वन है, और वन का जो इंटीग्रेट है वो कितना हो जाएगा, जिसका रेस्पेक्ट में कर रहे हैं हम, यहाँ पर डिफरेंस ये इंटीग्रेशन वो किसके रिस्पेक्ट कर रहे हैं, y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा y equal one minus cos x. अब डायरेक्ट इनका इंटीग्रेशन होता नहीं है तो इनको सोल्व करेंगे तो वन माइनस कोस एक्स का जो फॉर्मूला होता है वो हमारे पास आता है two sine square x by two, और यहाँ पर वन प्लस कोस एक्स दे रखा है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है two cos square x by two और डी एक्स। टू से टू है वो यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास जो बच गया है उसको हम लिखने वाले हैं यहाँ पर, ये हो जाएगा y is equal to integrate of sine square x upon cos square x होता है tan square x by two d x, ये हमारे पास आ जाएगा। तो y is equal to tan का है वो डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं होता है, स्क्वायर की फॉर्म में दे रखा है, तो सबसे पहले हम इसको फॉर्मूले के रूप में फॉर्म में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा sec square x by two minus one d x. हम जानते हैं कि one plus tan square x is equal to होता है सेक स्क्वायर एक्स, ये एक फॉर्मूला होता है, उसका हम यहाँ पर यूज किया है हमने, क्योंकि टेन का डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं होता है। हाँ, अब सेक स्क्वायर का डायरेक्ट इंटीग्रेशन हो जाएगा, तो सेक स्क्वायर के सेक सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन करते हैं तो हमारे पास आता है टेन एक्स प्लस में सी, ये हमारे पास क्या होगा, इसका इंटीग्रेशन है हो जाएगा। तो हम यहाँ पे इसको सोल्व करेंगे तो y is equal to कितना हो जाएगा, यहाँ पर x बाई टू आ रहा है तो अपॉन में बाई टू आ जाएगा, तो ये जाएगा tan x by two upon one by two minus one का कितना हो जाएगा x और इस साथ में आ जाएगा प्लस सी। जैसे हम सोल्व करेंगे तो y is equal to कितना हो जाएगा two tan x by two minus x और प्लस में c। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एक जनरल सॉल्यूशन है वो हमारे पास आ गया। अगर यहाँ पर c की वैल्यू कुछ रही, जैसे वन टू थ्री फोर कुछ भी नंबर है वो यहाँ पर रखेंगे तो ये एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो हो जाएगा। अभी ये कौन से सॉल्यूशन है, ये एक जनरल सॉल्यूशन है, ठीक है। तो हमारे पास Differential Equation के इस प्रकार क्वेश्चन जो आते हैं उनको हम इस तरह से सोल्व करेंगे। पहला जो मेथड है वो हमने क्या किया है, सेपरेबल मेथड है। जब हम कल पढ़े थे तो अब जनरल सॉल्यूशन और <clears throat> पर्टिकुलर सॉल्यूशन पढ़ा था, अब सेपरेबल मेथड है, फिर हम पढ़ेंगे होमोजीनियस मेथड है और फिर लीनियर Differential Equation है, उनको कैसे सोल्व करते हैं उनके बारे में हम यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया उस तरीके से। फिर से एक बार रिवाइज करते हैं, क्या करना आपको, क्या करना है, सेपरेबल मेथड का यूज करने वाले हैं। तो dx को हम आगे ले जाएंगे तो ये जाएगा one minus cos x upon one plus cos x into d x. Both side क्या लेना है, इंटीग्रेशन लेना है, तो ये हो गया dy इंटीग्रेशन लिया, ये लिख दिया। अब वन माइनस ये इनका डायरेक्ट है, इंटीग्रेट होता नहीं है कि ऐसा नहीं कि वन का वन एक्स कर दिया, कोस एक्स का साइन एक्स कर दिया, ऐसा नहीं करना हमें। तो वन माइनस कोस एक्स है वो two sine square x by two होता है और वन प्लस कोस एक्स हो गया two cos square by two, two से टू कैंसिल हो गया, साइन अपन कोस है वो टेन की फॉर्म में आ गया।
टेन का भी डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं sec square x minus one. तो ये हो गया सेक स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट इंटीग्रेशन वो हम कर सकते हैं, ये हो जाएगा टेन एक्स प्लस सी रखा है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर देखो बाई टू और आ रहा है, अगर बाई टू करोगे तो यहाँ पर अपॉन में वन बाई टू और आ जाएगा। तो ये हमारे पास इसका इंटीग्रेशन है वो हो गया। क्लियर है यहाँ से यहाँ तक। चलिए अगला क्वेश्चन आगे और देखते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है वो दे रखा है। ऐसे क्वेश्चन देखो ये कंपटीशन एग्जाम में, ये इसमें बोर्ड एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, उन्हीं क्वेश्चनों को हम यहाँ पर कर रहे हैं। क्लियर है यहाँ पर। तो ऐसे क्वेश्चनों को आप आसानी से बार बार जैसे करते जाओगे तो हैबिट में आ जाएंगे और पता चल जाएगा करना क्या है। क्वेश्चन को आपको ध्यान रखना है कि कौन से मेथड से हम यहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है। इसका सीधा सा मेथड है, एक्स एक्स वाला पार्ट एक तरफ करना है, वाई वाला पार्ट है वो एक तरफ करना है। इसको सोल्व करते हैं यहाँ पर, तो ये बनेगा ए की पावर एक्स प्लस ए की power minus x d y is equal to a की पावर एक्स माइनस ए की power minus x d x. ये हमारे पास आ गया। हमें क्या करना है, d y upon d x के फॉर्म में लेना है। तो क्या करना है, इस ई की पावर एक्स वाला जो पार्ट है ना, इसको आप डी एक्स वाले के साथ लेना है, क्योंकि वाई वाला पार्ट तो है नहीं इसके अंदर। तो देखो इसको आप लिख सकते हो d y equal to e की पावर एक्स माइनस ई की power minus x upon e की पावर एक्स प्लस ई की power minus x d x. ये हमारे पास आ जाएगा। अब क्या करना है, बहुत साइड इसका इंटीग्रेशन करने वाले हैं हम यहाँ पर, क्योंकि हमने सेपरेबल मेथड है वो यूज किया है। अब यहाँ पर इंटीग्रेट करेंगे तो ये होगा डी वाई इक्वल ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स और ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स और डी एक्स, ठीक है। डायरेक्ट होगा नहीं। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम वैल्यू है पुट करके भी हम यहाँ पर इसको सोल्व कर सकते हैं। देखो जैसे आप देखोगे इसका डिनोमिनेटर, देखो डिनोमिनेटर में क्या लिखा है, ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स है। अगर इसको टी मानेंगे तो हम जैसे इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमारे पास ऊपर वाला है, न्यूमरेटर वाला पार्ट है, वो हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। तो क्या करना है क्या है, तो इसका सब्स्टिट्यूशन मेथड है वो यहाँ पर लगाने वाले हैं। सब्स्टिट्यूशन मेथड है वो आपको जब इंटीग्रेशन आपने पढ़ा होगा तो अच्छी तरीके से आपको पता होगा सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या होता है, कि कोई भी हमें ये दिया जाएगा इंटीग्रेशन में कि इसका डिफ्रेंशिएशन है और उसका डिफ्रेंशिएशन हमें उसी इक्वेशन में मिलने वाला है, तो वहाँ से हम वैल्यू पुट करके उसको सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर हमने ले लिया यहाँ पर ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x equal to हमने यहाँ पर टी मान लिया, ई की पावर प्लस ई की पावर माइनस एक्स है, यहाँ पर टी मान लिया। अब यहाँ पर आप करेंगे, यहाँ पर इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होगा, ई की पावर एक्स, ई की पावर माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होगा, माइनस ई की पावर माइनस एक्स, ये आ जाएगा। और इसको लिखेंगे d x is equal to d t, ये हमें ध्यान रखना, d x is equal to d t. तो ये होगा ई की पावर एक्स ई की पावर माइनस डी एक्स आ रहा है, ये तो हमारे पास हो जाएगा टी वाला पार्ट, ठीक है। नीचे को हम टी मानेंगे, ये हो गया डी टी। वैल्यू पुट करते हैं, डी वाई का इंटीग्रेशन करेंगे तो कितना हो जाएगा, वाई इज इक्वल टू ये आ जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं डी टी अपॉन में टी, ये आ जाएगा। अब one by t, one by t का आप इंटीग्रेशन है वो कितना होता है, लॉग की फॉर्म में होता है, तो ये हो जाएगा y is equal to log t और प्लस में आ जाएगा सी, सी यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है, तो ये आ जाएगा। अब टी की वैल्यू है दोबारा से पुट कर दो यहाँ पर, तो y is equal to log t की वैल्यू है हमारे पास e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x प्लस में c, ये आ जाएगा। तो ये हमारे पास क्या है, एक जनरल सॉल्यूशन आ गया हमारा, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया होगा अच्छे तरीके से कि अगर हमारे पास Differential Equation के अंदर सेपरेटिंग मेथड के क्वेश्चन करने वाले हैं वो किस प्रकार से क्वेश्चन है वो होंगे यहाँ पर। क्लियर यहाँ तक। सबसे पहले क्या किया, ई एक्स वाला पार्ट है उनको एक साथ कर लिया जो डी एक्स के साथ में जितने वेरिएबल्स दे रखे हैं, एक्स वेरिएबल दे रखा है तो डी एक्स साथ में जाएगा, वाई वेरिएबल दे रखा है तो डी वाई वाले पार्ट के साथ में जाएगा हमारे पास। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर ये देखा है d y upon d x is equal to sine inverse x है, ठीक। अब देखते हैं अकेला क्या है, साइन इनवर्स दे रखा है तो वही हम इसको सोल्व करते हैं। तो d y is equal to ये हमारा बन जाएगा साइन इनवर्स एक्स और ये हो जाएगा d x, d y upon d x is equal to क्या हो गया, साइन इनवर्स डी एक्स आ जाएगा। अब हम क्या करने वाले हैं, ये सेपरेटिंग मेथड आ गया, ये यूज कर लिया हमने यहाँ पर। अब इसका क्या करेंगे, बोथ साइड क्या लेंगे, इंटीग्रेशन लेंगे यहाँ, बोथ साइड आप इंटीग्रेशन लोगे तो ये हो जाएगा d y is equal to sine inverse x और डी एक्स। अब ध्यान देना डी वाई का तो इंटीग्रेट क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स का डायरेक्ट हमारे पास कोई भी इंटीग्रेशन है नहीं है। डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं है तो आपने इंटीग्रेशन पार्ट में पढ़ा होगा integrate by parts, integration by parts है वो तुम लोगों ने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर इंटीग्रेशन बाई पार्ट का हमारे पास फॉर्मूला है वो यूज करने वाले हैं। क्या होता है हमारे पास integration by part u v और डी एक्स बन गया, तो ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया और ये हो जाएगा सेकंड पार्ट। जब आप इसको सोल्व करोगे, सोल्व करने पर हमारे पास ये बन जाएगा, तो is equal to first part ऐसा का ऐसा, सेकंड का हम करेंगे इंटीग्रेशन डी एक्स माइनस।
फर्स्ट का आप क्या करोगे, डिफ्रेंशिएशन करोगे, u into second का हमने क्या करना है, दोबारा से इंटीग्रेशन करना है, और जो भी वाला पार्ट आएगा उसका दोबारा से हमने क्या करना है, यहाँ पर इंटीग्रेशन है वो यहाँ पर हम करने वाले हैं, ठीक है। ये आ जाएगा, ये हमारे पास फॉर्मूला है। अगर आपने नहीं पढ़ा है उसको अच्छे तरह से पढ़ा है, पहले इंटीग्रेशन वाले पार्ट में है हमारे पास इंटीग्रेट बाई पार्ट्स, यहाँ पर बाई पार्ट्स है वो हम यहाँ पर यूज किया है। तो dy का कितना हो जाएगा, y हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर आपके पास दो फंक्शन होने जरूरी है, जबकि हम दो लिए हैं, यहाँ पर हमारे पास एक नजर आया, तो आप क्या करो इंटू में क्या मान लो, वन मान लो, दो फंक्शन हो गए। अब I let का यूज करते हुए हम इसको सोल्व करते हैं, तो I let, आई का मतलब हो गया इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन हो गया। जैसा ये सीक्वेंस में आ रहा है वैसे हम इसमें यहाँ पर उसको फर्स्ट मानेंगे और आगे वाले को सेकंड है वो मानने वाले हैं। एल का मतलब हो गया लॉगरिथम फंक्शन है, ए का मतलब हो गया एल्जेब्रिक फंक्शन, टी का मतलब हो गया ट्रिग्नोमेट्री और ई का मतलब हो गया एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, वो हमारे पास आ गया। तो यहाँ पर साइन इनवर्स है वो कैसा फंक्शन है, वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, तो इसको हम फर्स्ट यूज करने वाले हैं। जो वन है, वन है वो एल्जेब्रिक फंक्शन है, वो यहाँ पर आ रहा है, इसको हम सेकंड यूज करने वाले हैं। यानी जैसा आपके पास कंसिस्टिव दे रखा है उसी यूज में हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो कंसिस्टिव में देखेंगे तो फर्स्ट क्या है, साइन इनवर्स एक्स, तो यू जिसको फर्स्ट लिखा है वो यहाँ पर लिखेंगे, तो यहाँ हमारे, हमारे पास आ जाएगा sine inverse x integrate of v, v कितना यहाँ पर वन आएगा, क्योंकि इसको हम फर्स्ट यूज कर रहे हैं, इसको हम ले रहे हैं सेकंड में, ये आ गया तो वन डी एक्स हो जाएगा, माइनस इंटीग्रेशन ऑफ फर्स्ट का क्या करना है, हमें डिफ्रेंशिएशन करना है, तो यहाँ पर साइन इनवर्स फर्स्ट में है तो d by d x sine inverse x ये आ जाएगा, और साथ में दूसरे का दोबारा से हमने क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है, तो वन आ गया और बोथ साइड हम दोबारा से क्या लेंगे, इंटीग्रेशन है वो हमने ले लिया यहाँ पर, ठीक है। तो ये हो जाएगा y is equal to sine inverse x, और वन का कितना होता है इंटीग्रेशन, तो वन का इंटीग्रेशन कितना हो गया, x हो जाएगा, minus d by d x, sine inverse x है वो हमारे पास आ रहा है, तो साइन इनवर्स एक्स का हम यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन करेंगे, तो डिफ्रेंशिएशन होता है इसका integration of one upon root one minus x square, ये आ गया हमारे पास। साथ में फिर से दोबारा क्या करना है, वन आ रहा है, वन का हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इंटीग्रेशन। देखो इंटीग्रेशन साइन नजर आ रहा है, तो इसका मतलब हम वन का हम इंटीग्रेशन करेंगे, तो इंटू में हो गया वन और फिर से आ जाएगा डी एक्स। आगे चलते हैं, तो y is equal to हमारे पास क्या हो गया, x sine inverse x minus ये हो जाएगा x root one minus x square, x upon root one minus x square, ये हमारे पास रह गया। अब देखोगे जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चन में सब्स्टिट्यूशन मेथड है वो यूज किया था, दोबारा से हम यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन मेथड है यानी विस्थापन प्रतिस्थापन विधि है उसका यूज करने वाले हैं, ठीक है। प्रतिस्थापन करेंगे या सब्स्टिट्यूशन मेथड है उसका यूज करने वाले हैं। तो क्या करना है, सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे लेट रूट यानी वन माइनस एक्स स्क्वायर है, वन माइनस एक्स स्क्वायर है इज इक्वल टू क्या मान लो आप T square, T square T भी मान सकते हो और टी स्क्वायर दोनों मान सकते हो। रूट है, रूट को हटाने के लिए हमने क्या ले लिया, टी स्क्वायर ले लिया। अगर आप टी भी मानोगे ना तो भी हमारे पास गलत है वो नहीं होगा। अब जब हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमारे पास डिफ्रेंशिएशन है वो कितना होगा, वन का तो क्या हो जाएगा जीरो, और एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा माइनस टू एक्स और d x is equal to two T, T square है तो टू टी हो जाएगा इंटू डी टी, ये हमारे पास आ जाएगा। टू से टू है वो कैंसिल हो जाएगा, यानी हमारे पास रह गया minus x d x is equal to T d t, ये आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा। तो आपको नजर आ रहा होगा x d x is equal to तो कितना हो जाएगा टी डी टी हो जाएगा, माइनस साइन है तो माइनस साइन है वो यहाँ पर ले लेंगे, तो y इज इक्वल टू हमारे पास आ जाएगा x sine inverse x minus, ये आएगा माइनस एक्स डी, यानी एक्स डी एक्स तो माइनस साइन आगे चला जाएगा तो ये जाएगा माइनस टी डी टी, और चाहे आप ये माइनस साइन अंदर लेके भी इसको यूज कर सकते हो, अपॉन ये हो गया रूट टी स्क्वायर, क्योंकि हमने वन माइनस एक्स स्क्वायर लिया है, टी स्क्वायर लिया है, तो रूट और स्क्वायर है वो आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारे पास जो बच गया उसको लिखते हैं x sine inverse x minus minus क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, हमारे पास आ गया T D T upon T, T से टी है वो कैंसिल हो जाएगा, तो यह हो जाएगा y is equal to x sine inverse x, यहाँ पर बचेगा ओनली वन बचेगा, ठीक है, यानी one d t x sine inverse x t है, टी का इंटीग्रेशन हम करेंगे, ये सॉरी वन है तो वन का इंटीग्रेशन हम करेंगे तो क्या आएगा टी आ जाएगा और प्लस में क्या आ जाएगा सी। टी की वैल्यू है वो यहाँ से पुट करनी है तो कितना आएगा root one minus x square, तो y इज इक्वल टू हमारे पास आ गया x sine inverse x plus root one minus x square plus c, ये हमारे पास इसका सॉल्यूशन है वो हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? तो हमने सबसे पहले क्या किया यहाँ पर सेपरेटिंग मेथड लगाया है, separating method d y equal to sine inverse x d x, फिर हमने बहुत सारे क्या लिया इंटीग्रेशन लिया, इंटीग्रेशन वाला पार्ट लेंगे। जैसे हमने इंटीग्रेशन लिया तो हमारे पास डायरेक्ट इसका इंटीग्रेशन है वो नहीं होगा साइन इनवर्स का, तो ये कौन सा मेथड यूज कर रहे हैं हम यहाँ पर, बाई पार्ट्स है वो हमने यहाँ पर यूज किया है, ठीक है, बाई पार्ट्स हम यूज कर रहे हैं। तो ये हमारे पास u into v d x equal to u, by parts का फॉर्मूला मैंने लिख दिया यहाँ पर, u integrate of v d x minus, यानी जिसको फर्स्ट माना वो पहले आएगा, जिसको सेकंड माना उसका इंटीग्रेशन हो जाएगा, जिसको फर्स्ट माना है वो उसका डिफरेंशिएशन यहाँ पर होने वाला है और सेकंड का इंटीग्रेशन वो हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा।
तो देखो साइन इनवर्स एक्स आ गया, वन आ गया, यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन किया है, यहाँ पर वन आया, फिर से हमारे पास आ गया, तो वन का तो एक्स हो जाएगा और साइन इनवर्स एक्स का जो डिफरेंशिएशन है वो गया one upon root one minus x square into x d x. तो सब सब्सटीट्यूशन मेथड है वो यहाँ पर यूज किया है, तो ये हो गया रूट वन यानी वन माइनस एक्स मान लिया, इसका हमने डिफरेंशिएशन किया है तो हमारे पास आ गया minus x d x equal to t d t. Value put करने पे यहाँ पर वापस हमारे पास ये बन गया टी से टी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर वन बचेगा, वन का इंटीग्रेशन है वो कितना हो जाएगा टी, और टी की वैल्यू दोबारा से यहाँ से पुट करनी है तो क्या होगा root one minus x square है। ये क्लियर होगा यहाँ पर आप तक, ठीक है। और देखते हैं अगर ऐसा हम हमारे पास है तो ठीक है। अगर देखो एक तो वो क्वेश्चन आ गया, अगर हमारे पास वैल्यू पुट करनी हो तब हम कैसे करें, तब भी हमें करना तो वही है जैसे हमने इस, इस वाले क्वेश्चन में किया है। यहाँ पर अगर हमें वैल्यू पुट करनी होती है तो क्या करेंगे, हमें y की वैल्यू कुछ ना कुछ दी जाएगी और x की वैल्यू है कुछ ना कुछ यहाँ पर दी जाएगी। Y और x की वैल्यू पुट करने पर हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, c की वैल्यू है वो आ जाएगी। बस इतना सा काम और इसमें एक्स्ट्रा और हो जाता है, तो उतना काम और हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर आ गया d y upon d x equal to y tan x, यहाँ पर आ गया। तो सबसे पहले वही सेपरेटिंग मेथड है वो यूज करने वाले हैं हम यहाँ पर। तो dy ये दोनों मल्टीप्लाई में है तो dy है वो तो y के नीचे आ जाएगा, ये आ गया dy upon y equal to d x है वो टेन एक्स के साथ में आ जाएगा, तो tan x into d x ये आ जाएगा हमारे पास। अब इंटीग्रेशन लेना बोथ साइड में, तो ये ले लिया, तो ये हो गया one upon y d y equal ये हो गया टेन एक्स डी एक्स, ठीक है। वन अपॉन वाई है वो किसका इंटीग्रेशन होता है, तो जैसे हम log y का अपोजिट देखते हैं तो वन अपॉन वाई होता है, तो वन अपॉन वाई का भी इंटीग्रेशन कितना होगा, log y है वो हमारे पास आ जाएगा, ये आ जाएगा equal tan x. Tan x का अब हम यहाँ पर इसका डायरेक्ट इंटीग्रेशन है वो कर सकते हैं। तो टेन एक्स का इंटीग्रेशन है आपके पास क्या हो सकता है यहाँ पर, log cos x या sec x, इसको हम लिख सकते हैं sec x plus c, log ये आ जाएगा sec x plus में c आ जाएगा, ठीक है। और देखो कई बार क्या होता है याद नहीं रहता हमारे पास टेन एक्स का इंटीग्रेशन है या कोट एक्स का इंटीग्रेशन ध्यान में रहता है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे यहाँ पर टेन एक्स का इंटीग्रेशन निकालने के लिए इसको साइन अपॉन कोस की फॉर्म में बदल दो, sine x upon cos x. अगर आपके पास टाइम रहे और याद नहीं रहे, अब सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाओगे तो cos x is equal to क्या मान लो यहाँ पर टी मान लो, तो कोस एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होगा minus sine x x d x is equal to dt, ये आ जाएगा। ये आगे जाएगा तो माइनस का आ जाएगा, यानी हमारे पास हो जाएगा minus d t upon t. Solve करेंगे तो आ गया माइनस लॉग टी और प्लस सी, ठीक है। ये आ गया माइनस लॉग टी की जगह कितना आ गया कोस एक्स प्लस सी। अब तुम देखोगे कि सर आपने तो सेक एक्स है वो यहाँ पर रखा है, आ कोस एक्स रहा है, तो सेक एक्स को आप चेंज कर सकते हो कि यहाँ पर मैंने माइनस साइन लगाया, यहाँ पर माइनस आना चाहिए था, नहीं लगाया है, जब जबकि यहाँ पर माइनस साइन आ रहा है, तो इसको आप क्या करोगे माइनस लॉग, इसको आप लिखते हो one upon sec x plus c, और लॉग एम अपॉन एन की जो आइडेंटिटी है वो हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं, तो minus log minus log sec x plus c. अब लॉग वन की वैल्यू तो क्या हो रही है जीरो, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा लॉग सेक एक्स है वो हमारे पास इसका फॉर्मूला है, ये आ जाता है। हो सकता है हम माइनस कोस एक्स भी यूज कर सकते हैं और सेक एक्स दोनों ही हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, तो हमने लिखा है log sec x plus c आ गया। अब हमें कह रखा है यहाँ पर y is equal to one है वो यहाँ पर पुट करना है, जबकि हमें कह रखा है कि x की वैल्यू है वो जीरो दे रखी है। तो बस आपको क्या करना है, जैसे आप y और x की वैल्यू यहाँ पर पुट करोगे तो आपके पास c की वैल्यू है वो आपके पास आ जाएगी। तो y की वैल्यू है वो हमारे पास पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा log one equal to sec x की वैल्यू कितनी होती है zero log sec zero plus c. तो log वन की वैल्यू जीरो होती है, सेक जीरो की वैल्यू भी कितनी होती है वन होती है, ये आ गया log वन और प्लस सी। log वन की फिर वैल्यू जीरो होगी तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी जीरो आ जाएगी। अब ये वैल्यू जीरो है वो यहाँ पर आप पुट करोगे तो आपके पास इसका आंसर है वो आ जाएगा। तो हमारे पास जो फाइनल आंसर है वो आ गया log y is equal to log sec x plus c, c की वैल्यू है वो हमारे पास कितनी होगी जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास y is equal to कितना आ जाएगा सेक एक्स है, कि log बहुत साइड में दोनों सोल्व हो जाएंगे तो ये हो गया y is equal to sec x है, इसका फाइनल आंसर है वो हमारे पास आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। ये थे हमारे पास dy point y is equal to ten, यानी ऐसे क्वेश्चन है वो हम हमारे पास सेपरेटिंग मेथड से हम यूज करने कर कर हम इन क्वेश्चनों को हम यहाँ पर करते हैं, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा एक अगला जो टॉपिक है, ऐसे सभी क्वेश्चन इसी प्रकार के हमारे पास आने वाले हैं, ठीक है। तो 9.3 जो यूनिट है हमारे पास है ट्वेल्थ क्लास के अंदर, उसके जो क्वेश्चन है वो इसी तरीके से होंगे सेपरेटिंग मेथड से। अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं, तो उस क्वेश्चन को हम यहाँ पर जरूर करके आपको बताएंगे, ठीक है। अब अगला जो टॉपिक है वो हमारे पास है homogeneous differential equation. Homogeneous differential equation वो हमारे पास क्या होता है, तो होमोजीनियस Differential Equation में हमें देखना है कि हमारे पास, या इसको हम बोलते हैं समघात, जब हम इसका हिंदी वर्ड यूज करते हैं तो इसको बोलते हैं समघात अवकल समीकरण, ठीक है। होमोजीनियस को हम बोलेंगे Differential Equation, समघात डिफरेंस अवकल समीकरण वो हमारे पास आएगा। यानी जो फंक्शन है हमारे पास, कोई भी फंक्शन दे रखा है एक्स और वाई, यानी आपको ध्यान रखना है कि x और y की पावर है वो दोनों तरफ क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। यानी हमारे पास जो फंक्शन बनेगा, जैसे आ गया x प्लस वाई और अपॉन आ जाएगा x माइनस वाई, ऐसा कोई फंक्शन है, यानी इसको dy upon D x के फॉर्म में हम नोट कर सकते हैं। तो एक ऐसा दे दिया dy upon d x is equal to x plus y upon x minus y. तो आपको ध्यान देना है कि जो ऑर्डर है उनका सेम होना चाहिए, ऑर्डर सेम होगा तो ही हम इसको होमोजेनियस को हम यूज कर सकते हैं, बाकी अगर ऑर्डर सेम नहीं है ना तो होमोजेनियस हम यूज नहीं कर सकते। ऑर्डर क्या करना है अब ये भी देख हमें पता होना चाहिए। देखो जैसे हमने यहाँ पर dy upon D x लिखा है तो वैसे हम यहाँ पर इसको वाई अपॉन एक्स लिखने वाले हैं यहाँ पर, तो भी हमें ध्यान रखना है। तो जैसे वाई अपॉन एक्स आ रहा है यानी dy upon D x आ रहा है तो इसको हम वाई अपॉन एक्स लिखेंगे। तो आप क्या करना है, यहाँ एक्स से क्या कर दो, इसको डिवाइड कर दो। जैसे आप एक्स से डिवाइड करोगे तो आपके पास होगा one plus y upon x, और एक्स से डिवाइड करेंगे तो ये आ गया one minus y upon x. तो आप देखोगे, देखो वाई और एक्स पर दोनों पर ऑर्डर है वो सेम आ रहा है, दोनों का ऑर्डर सेम आ रहा है। इसका मतलब हम डिफरेंशियल ये होमोजेनियस Differential Equation का हम यूज है वो कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल और लेते हैं जिसमें आपको पता चल जाएगा कि ये कौन सी इक्वेशन होती है, कौन सी इक्वेशन है वो डिफरेंशियल होमोजेनियस Differential Equation नहीं होती है। जैसे हमने लिया x square plus x y plus y square d y upon d x है, ये आ गया साथ में आपके पास इंटू मैंने एक्स स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। तो क्या ये होमोजेनियस Differential Equation है? तो आप देखोगे पावर है वो सेम होनी चाहिए, जैसे वन और वन कितना हो गया, हो गया, यहाँ पर भी टू आ रहा है, यहाँ पर भी टू आ रहा है, और एक्स स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो हमारे पास क्या होगा, one plus y upon x plus y upon x का होल स्क्वायर ही आ जाएगा। तो ये होमोजेनियस Differential Equation है वो हमारे पास आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ को देखना वो सेम होना चाहिए, यानी इसका ऑर्डर वन है, इसका ऑर्डर वन ऊपर जाएगा तो वन माइनस वन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यानी ऑर्डर हो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना। जैसे मैं कोई और लेता हूँ यहाँ पर, जैसे x cube plus three x square y plus y cube plus x square, ऐसा कोई फंक्शन दे रखा है और डी वन डी एक्स दे दिया हमारे पास एक्स आ गया। क्या ये हमें Differential Equation है? तो आप करोगे, देखो यहाँ पर पावर कितनी आई, तीन, दो और एक कितनी होगी, तीन हो गई, ये भी तीन हो गई, पर लेकिन यहाँ पर कितना आ रहा है, दो ही आ रहा है हमारे पास। यहाँ पर भी पावर कितनी आनी चाहिए, तीन आनी चाहिए, चाहे वाई आ जाए या कुछ भी आ जाए, नहीं आ रहा। इसका मतलब ये डिफरेंस होमोजेनियस Differential Equation है वो नहीं आएगी। तो ये क्लियर हो गया होगा आपको दोनों एग्जाम्पल से कि होमोजेनियस डिफरेंशियल कौन सी होती है और कौन सी है वो नहीं होती है, ठीक है। तो ध्यान देना है आपको पावर वो सेम रखनी है। अब उसका हम यूज करके हम करने वाले क्या है, सबसे पहले हम यहाँ पर क्या लेंगे, जब हमारे पास आएगा तो y is upon x is equal to क्या लेंगे यहाँ पर, t आ जाएगा। तो y is equal to कितना हो जाएगा, x t है, आ जाएगा y upon x equal to t, तो y equal to x t हो जाएगा। अब हमें करना है x, अगर x आ रहा है तो x के रिस्पेक्ट में करेंगे, अगर y आ रहा है तो y के रिस्पेक्ट में हमें इसका डिफरेंशिएशन है यहाँ पर करेंगे। तो डिफरेंशिएशन यहाँ पर differentiation with respect to x, ठीक है, y का कितना हो जाएगा, dy upon d x आ जाएगा is equal to x, दो फलन है यहाँ पर फंक्शन दे रखे हैं, तो एक तो फर्स्ट होगा, सेकंड का डिफरेंशिएशन हो जाएगा, फर्स्ट एडिशन होगा t और दूसरा वन होगा। तो यानी dy upon d x आ गया हमारे पास। dy upon d x का हम क्या रखने वाले हैं, x dt upon d x और प्लस में क्या रखने वाले t। तो dy upon d x क्या रखना, x dt upon d x, x dt upon d x और प्लस में t is equal to one plus t upon one minus t। अब आपको क्या करना है, वही जो अभी तक यूज करते हैं नौ पॉइंट तीन हमने क्या यूज किया था, सेपरेटिंग मेथड है, उसका आपको यूज करना आगे, ठीक है, क्योंकि हमारे पास फंक्शन किसमें है, एक तो टी में है और एक किसमें है, एक्स में है। जैसे पहले जितने भी क्वेश्चन किए हमने dy upon d x के फॉर्म में हमारे पास आ रहा है, तो एक तो वाई के फॉर्म में फंक्शन आ रहा है, एक एक्स के फॉर्म में फंक्शन आ रहा है। वेरिएबल्स हैं तो सभी वेरिएबल्स को आप एक साथ करके वाई वाले पार्ट को एक, एक तरफ करना है, ये में एक्स दे रखा है तो एक्स वाले पार्ट को एक तरफ करना है और टी वाले को एक तरफ करके इसको हमें सेपरेटिंग मेथड करके और इंटीग्रेशन करके इसको सोल्व होता है, ठीक है। तो ये आ जाएगा। तो अब ऐसे कोई क्वेश्चन हम लेकर हम चलते हैं जिससे हमें पता चले कि ऐसे क्वेश्चन को हम किस प्रकार से हम करने वाले हैं। देखिए हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है x cos y upon x dy upon d x equal to y cos y upon x plus x, ऐसा कोई क्वेश्चन हमें दिया हुआ है। तो सबसे पहले क्या करना है हमें, देखो आप देखोगे ना यहाँ पर वाई अपॉन एक्स है, यहाँ पर वाई अपॉन एक्स है और यहाँ पर क्या बना dy upon d x है। तो कोस और कोस के साथ में यहाँ पर एंगल है वो वाई अपॉन एक्स की फॉर्म में दे रखा है, तो हमें भी इसको वाई अपॉन एक्स की फॉर्म में ही रखना होगा। तो अब हम सॉल्व करते हैं इसका। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए यहाँ पर dy upon d x। तो इस जो भी dy upon d x के मल्टीपल में आ रहा है उसका क्या कर दो, डिवाइड कर दो इधर नेक्स्ट वाले फॉर्म में, तो ये हो जाएगा dy upon D x। क्या टर्म्स दे रखी है, x cos y upon x, इसको हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो ये हो गया y cos y upon x plus x upon में यह आ जाएगा x cos y upon x, ठीक है, यह आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको सेपरेट कर दो इन दोनों को, क्या करना है, सेपरेट करेंगे। तो सेपरेट करने पर हमारे पास क्या हो गया, y upon x cos y upon x से कोस वाई अपॉन एक्स तो हो जाएगा, कैंसिल आउट कर देंगे इसको, और यहाँ पर क्या बचेगा, plus x upon x cos y upon x, x से एक्स है कैंसिल होगा, तो हमारे पास जो फंक्शन रह गया y upon x plus, इसको आप चेंज कर सकते हो, सेक में चेंज कर सकते हो या कोस में चेंज कर सकते हो। इसको होगा one upon cos y upon x, ये आता है किसके इक्वल आ रहा है, d y upon d x के इक्वल आ गया हमारे पास। अब हमें क्या करने वाले हैं, अब हमारे पास y अपॉन एक्स की फॉर्म में हमारे पास हो गया, तो हमारा नेक्स्ट जो क्या काम है y upon x is equal to t मान, तो y is equal to कितना हो जाएगा, एक्स टी हो जाएगा। तो डिफ्रेंशिएशन है वो हम यहाँ पर करने वाले हैं, तो y का कितना हो जाएगा d y upon d x, x d t upon d x plus में टी आ जाएगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ डी वाई अपॉन एक्स है वहाँ हम यहाँ पर ये वैल्यू पुट करने वाले हैं, तो हमारे पास हो जाएगा x d t upon d x plus, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हो put the value of equation दे दो, इसको इक्वेशन फर्स्ट दे दो, y upon x and d y upon d x in equation first, यानी इक्वेशन फर्स्ट में हम वैल्यू है वो यहाँ पर पुट करेंगे, तो हमारे पास हो जाएगा t is equal to, इसको हम t माना y अपॉन एक्स को, प्लस ये आ जाएगा वन अपॉन कोस टी, ठीक है। तो आप देखोगे t से t है वो कैंसिल आउट, तो इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, ये आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास जो बचा है उसको लिखेंगे x d t upon d x equal to one upon cos t, one upon cos t, ये हमारे पास आ गया। अब हम कौन सा मेथड यूज करने वाले हैं आपको पता होगा, तो हमारे पास डी टी और डी एक्स के फॉर्म में आ रहा है, तो हम सेपरेटिंग मेथड है वो यहाँ पर यूज करने वाले हैं। तो क्या करने वाले हैं आप, cos t को इधर ले आओ और डी एक्स को आगे ले जाओ, या ऐसा लिख देते हैं x d t is equal to one upon cos t और डी एक्स। cos t को इधर ले आओ और x को इसमें डिवाइड में लेते हो, तो डी टी और साथ में आ जाएगा cos t is equal to d x upon में x, x upon में आ जाएगा। तो अब क्या करना है, बहुत सारे इंटीग्रेशन है वो हम यहाँ पे लेने वाले हैं, तो बहुत सारे इंटीग्रेशन है वो ले लीजिए यहाँ पर आप। तो cos t का इंटीग्रेशन है वो आसान सा है, बता सकते हो यहाँ से कितना हो जाएगा sin t, cos t का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा sin t is equal to one by x integration है वो हमारे पास पता है, हमें पता है कितना हो जाएगा log x plus c। यहाँ पर टी की वैल्यू देखो यहाँ पर टी आ रहा है, हमारे पास फंक्शन किसमें था, एक्स और वाई में है, तो ये फंक्शन ये भी किसमें आना चाहिए, एक्स और वाई में, इसका फाइनल सॉल्यूशन भी एक्स और वाई में ही होना चाहिए। तो यहाँ पर आ जाएगा वाई अपॉन एक्स, तो ये हो जाएगा, ध्यान रखना साइन y upon x equal to log cos x plus में सी। ये हमारे पास इसका फाइनल आंसर है वो आ गया होगा। आई होप आपको समझ में आया होगा कि अगर होमोजेनियस क्वेश्चन आता है तो उसको हम किस प्रकार से करने वाले हैं। पहला काम हमारा पास यही रहेगा कि उसको dy upon D x या d x upon d y की फॉर्म में लिखो और उन पर पावर है वो सेम होनी चाहिए। तो देखो पावर वन और वन आ रही है यहाँ पर, एक्स एक्स कैंसिल हो गया, यहाँ पर वाई अपॉन एक्स है वो आ रहा है, तो पावर सेम रखनी है, फिर सोल्व करते जाना है। फिर हमें क्या करना है, अगर हमारे पास वाई अपॉन एक्स या d y upon d x form में है तो वाई अपॉन एक्स बनेगा, अगर d x upon d y की फॉर्म बनेगा तो वो एक्स अपॉन वाई है बनने वाला है। तो हम y upon x equal to क्या मानेंगे, टी, तो वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा एक्स टी। तो इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमारे पास dy upon d x हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास कितने फंक्शन दे रखे हैं, दो फंक्शन दे रखे हैं, तो फर्स्ट का एज इट इज हो जाएगा और t d t upon d x plus t और इंटू कितना हो जाएगा वन, एक्स का कितना हो गया वन है वो हमारे पास आ जाएगा। और ये जो वैल्यू है इसको एक फर्स्ट मान ले तो वाई अपॉन एक्स और dy upon d x दोनों हम यहाँ पर पुट करने वाले हैं। तो dy upon d x value तो ये आ गया, तो इससे पुट कर दिया यहाँ पर, ये आ गया, प्लस इसको टी माना है one plus one upon cos t है वो हमारे पास आ जाएगा। तो टी से टी है वो यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा। सोल्व किया तो x d t upon d x equal to one upon cos t. हमने यहाँ पर सेपरेटिंग मेथड है वो यूज किया है, यहाँ पर सेपरेटिंग मेथड है वो हमने यहाँ पर यूज किया है, ठीक है। ये आ जाएगा चरो, जैसे हिंदी वर्ड बोले हैं इसका चरों का पृथक्करण है वो हम कह सकते हैं इसको। X d t equal to one upon cos t d x आ जाएगा। तो सेपरेटिंग किया, फिर बहुत साइड क्या कर लिया, इंटीग्रेशन कर लिया, cos t का इंटीग्रेशन कितना होगा sin t हो जाएगा, और वन अपॉन एक्स कितना होगा log x प्लस सी आ जाएगा। टी की जगह दोबारा से हमने y अपॉन एक्स है वो पुट कर दिया, तो हमारे पास जो फंक्शन है वो हमारे पास आया sine y upon x equal to log x plus c है। अगर हमारे पास कोई वैल्यू दी जाती है, जैसे y, जैसे पहले वाले क्वेश्चन लिखा था हमने y इक्वल टू वन हो गया या x equal to zero put हो गया, तो हम यहाँ पर ये दोनों वैल्यू पुट करके किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, c की वैल्यू निकाल सकते हैं, और दोबारा c की जगह वो वैल्यू पुट करके हमारे पास फाइनल आंसर है वो याद आता है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। बाकी जैसे अब अगला जो टॉपिक हमारे पास रह गया लीनियर Differential Equation है, वो आगे अगली वाली क्लास में हम आपको बताएंगे, ठीक है। Thank you.